नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि निफ्टी बैंकनिफ्टी कल यानी कि बृहस्पतिवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं। कल दोस्तों वीकली और मंथली दोनों एक्सपायरी है, तो मार्केट किस साइड मोमेंटम कर सकती है, टारगेट, एंट्री, स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं, वीडियो को एंड तक देखना, आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलने वाला है, स्पेशली एक्सपायरी वाले दिन मार्केट को कैसे ट्रेड किया जाए। तो चलिए दोस्तों, बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, ट्रेडिंग व्यू की एप्लीकेशन है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट रहता है। और दोस्तों वो लोग जरूर वीडियो को लाइक करें जिनको मैंने कल बारीकी से समझाया था कि हम मार्केट में नेगेटिव क्यों नहीं है, स्पेशली आज के लिए हम ज़्यादा नेगेटिव क्यों नहीं है। मैंने कल आपको बिल्कुल बारीकी से सिखाया था कि भाई देखिए मार्केट में बायर है, लेकिन जैसे ही मार्केट में सेलर आए, मार्केट में अचानक से बायर उसको ऊपर लेके जाते, सेलर आए फिर से बायर उसको ऊपर ले गए, सेलर आए फिर से बायर आज फिर उसको ऊपर ले गए। और इसका हमने पहले ही अनुमान लगा लिया था क्योंकि अभी मार्केट में जो है सेलर ज़्यादा हैवी नहीं हो रहे हैं, बायर बार बार मार्केट को ऊपर खींच के ले जा रहे हैं, यानी कि मार्केट में अभी ज़्यादा स्ट्रेंथ दिख रही है, मार्केट में जो बायर हैं वो ज़्यादा स्ट्रेंथ दिखा रहे हैं, मार्केट में ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहे हैं और बार बार हर सपोर्ट के ऊपर नए बायर जो है वो ज्वाइन हो रहे हैं और अच्छे खासी मार्केट को ऊपर लेके जा रहे हैं डाउन साइड आने के बाद भी। तो दोस्तों वो वीडियो को जरूर लाइक करें जिनको कल की वीडियो से और आज की वीडियो से भी कुछ ना कुछ सीखने को मिल रहा है, ताकि आप फ्यूचर में कुछ पॉइंट्स मैं आपको ऐसे बता दूं जिनका उपयोग करके आप फ्यूचर में खुद के दम पर निफ्टी बैंकनिफ्टी की ट्रेडिंग कर सकते हो, खुद के दम पर नेक्स्ट डे की निफ्टी बैंकनिफ्टी की प्रिडिक्शन कर सकते हो। यानी कि हम खाली एनालिसिस नहीं करते, मैं आपको सिखाता भी हूँ। हमने दोस्तों कल क्या डिस्कस किया था, हमने जो दो तरह के प्लान लेवल डिस्कस की थी कि मैंने आपको बताया था कि जो ये जहां पे मार्केट टाइम स्पेंड करती है वहां पे बॉक्स बना लीजिए। हमने कल ये भी एक बॉक्स बनाया था, यानी कि जहां पे मार्केट टाइम स्पेंड करती है वहां से मार्केट जब भी ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देती है हमारी हमको बहुत अच्छा लेवल देखने को मिल सकता है। तो हमारी एंट्री यहाँ पे बनी थी कि मार्केट जैसे इसको ऊपर ब्रेक करेगी, रिटेस्ट करेगी, हमको अच्छा लेवल देखने को मिल सकता है। और बिल्कुल सेम टू सेम इसी किसी रेंज में मार्केट ने जाके क्लोजिंग दी है, अभी तक पहुंची नहीं है, लेकिन एटलीस्ट मतलब बिल्कुल इसके पास जाके क्लोजिंग दी है। लेकिन ऊपर ब्रेक होती है, अच्छा प्राइस एक्शन बना और एक अच्छी ट्रेड आप सभी को अगर वीडियो फॉलो की होगी तो आपने अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा। रिस्क ट्रेडर के लिए हमने पंद्रह मिनट की कैंडल के ऊपर ही ब्रेक करने के बाद ही ट्रेड करने के लिए कहा था, उसने भी आज अच्छा प्रॉफिट बनाया होगा। कल क्या हो सकता है दोस्तों, देखिए वीकली और मंथली एक्सपायरी है तो कल थोड़ी सी कम मात्रा में ट्रेड करें क्योंकि प्रीमियम बड़ी स्पीड से कम होते हैं। ज़्यादा आउट ऑफ the money की स्ट्राइक प्राइस ना लें, यानी कि मैं मार्केट सैंतीस हज़ार सात सौ आठ सौ के आसपास है, ये नहीं कि आप सैंतीस हज़ार चार सौ की सैंतीस हज़ार आठ सौ की ऐसे आप कॉल ले लो या फिर इतनी नीचे की पुट ले लो, उसमें प्रीमियम डी के स्पीड से होगा और वो लास्ट में जीरो हो जाएगा अगर इन the money call नहीं होती। ये आपको ध्यान रखना एक्सपायरी वाले दिन। अब लेवल क्या निकल के आते हैं दोस्तों, देखिए मार्केट ने बैंक निफ्टी ने क्लोजिंग दी है छत्तीस हज़ार सात सौ पचानवे यानी कि आठ सौ के आसपास, छत्तीस हज़ार आठ सौ के आसपास क्लोजिंग दी है। अब मान लो बैंक निफ़्टी इसी किसी रेंज में फ्लैट ओपन होती है, ठीक है, बैंक निफ़्टी इसी किसी रेंज में फ्लैट ओपन होती है और जैसे ही दोस्तों इस लेवल को क्रॉस करती है, ये कौन सा लेवल है, छत्तीस हज़ार नौ सौ के लेवल को जैसे ही क्रॉस करती है, हल्का सा प्राइस एक्शन बनाती है। वेट कर जाना आपको थोड़ा सा प्राइस एक्शन बनने का, क्योंकि कल एक्सपायरी प्राइस एक्शन बनना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगर ऐसे मार्केट निकलती है और प्राइस एक्शन बनाती है तो 40-50 पॉइंट का एसएल डालिए, 80-90 पॉइंट का आपको टारगेट बैंक निफ़्टी में कॉल साइड देखने को मिल सकता है। पहला टारगेट आपका सैंतीस हज़ार एक सौ पचास होना चाहिए, दूसरा टारगेट आपका सैंतीस हज़ार चार सौ पचास होना चाहिए, क्योंकि इसके बीच में मार्केट के अंदर स्पेस है ऊपर जाने के, क्योंकि लास्ट में यहाँ पे अगर आप लास्ट में जाके देखोगे बड़े टाइम फ्रेम में मैं आपको दिखा देता हूँ तो आपको दिखेगा कि इसमें ना एक गैप है और वो गैप अभी फिल होना बाकी है। देख रहे हो गैप फिल हो सकता है अगर सैंतीस हज़ार एक सौ पचास के ऊपर मार्केट प्राइस एक्शन बनाते हैं तो आप क्वांटिटी भी ऐड कर सकते हो कल के लिए। अब दोस्तों मान लो bank Nifty <coughs> flat open होके हमको पुट साइड कब जाना है, एक चीज नोटिस कीजिए। मान लो फ्लैट ओपन हुई, फ्लैट ओपन होके जैसे ही इस रेंज को तोड़ती है बैंक निफ़्टी तो कम क्वांटिटी में ट्रेड करना है। क्यों करना है? क्योंकि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं, जो ये छोटे-छोटे सपोर्ट है ना दोस्तों, यहाँ से मार्केट शार्प रिकवरी किए जा रही है और कल भी ऐसे ही हो सकता है। यानी कि मार्केट अगर सेफ आप एंट्री करना चाहते हो पुट साइड तो इस जोन को मार्क कर लीजिए, क्योंकि इस एरिया में मार्केट ने ज़्यादा टाइम स्पेंड किया और एक ये यहाँ पे देखिए रेसिस्टेंस को भी मार्केट ने ब्रेक किया, जो कि अब सपोर्ट का काम करेगा। यानी कि जब भी बैंक निफ़्टी फ्लैट ओपन होके छत्तीस हज़ार छह सौ के नीचे या फिर छत्तीस हज़ार पाँच सौ के नीचे आना शुरू करती है, तीन सौ चार सौ पॉइंट डाउन आती है और प्राइस एक्शन बनाती है, चालीस पचास पॉइंट का एसएल डालिए, पुट साइड आप बैठ सकते हो, वन इस टू टू आपका टारगेट हो जाएगा। ये लेवल आपको देखने छत्तीस हज़ार तीन सौ के लेवल इंट्राडे में देखने को मिल सकते हैं, लेकिन जब इसके नीचे प्राइस एक्शन बनाए तभी आपको पुट साइड बैठना, वरना आपको पुट साइड नहीं बैठना है। अब मान लो बैंक निफ़्टी दोस्तों गैप अप ओपन हो जाती है सीधा सैंतीस हज़ार के आसपास, इस रेसिस्टेंस के आसपास यहाँ पे अगर ओपन होती है तो आपको पंद्रह से तीस मिनट का वेट करना है। एक बुलिश कैंडल बनती है तो बड़ी अच्छी बात है, बुलिश कैंडल बनी और फिर दिन का हाई नौ बज के पचास मिनट के आसपास दिन का हाई अगर क्रॉस होती है, प्राइस एक्शन बनाती है तो आपको चालीस पचास पॉइंट का एसएल डालिए, वन टू टू आपका टारगेट हो जाएगा। और फिर अगर मार्केट सैंतीस हज़ार एक सौ पचास के ऊपर निकलते तो आराम से आपको सैंतीस हज़ार चार सौ, सैंतीस हज़ार तीन सौ पचास के लेवल देखने को मिल सकते हैं। यानी कि इसके ऊपर आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। इससे पहले आपको क्वांटिटी कम रखनी है, क्योंकि एक ट्रैप जोन दोस्तों होने वाला है यहाँ से लेके और यहाँ तक, यानी कि पाँच सौ पॉइंट के बीच में एक ट्रैप जोन दोस्तों, थोड़ा सा ट्रैप जोन होने वाला है। तो आपको कम क्वांटिटी में इस लेवल, इस, इस रेंज में आपको कम क्वांटिटी में ट्रेड करना है, क्योंकि यहाँ पर बार बार मार्केट टाइम स्पेंड इसी रेंज में मार्केट टाइम स्पेंड करके नीचे आ रही है, ऊपर जा रही है, नीचे आ रही है, ऊपर जा रही है। इस वजह से मैं आपको बोल रहा हूँ कि कम क्वांटिटी में जब तक इस रेंज को ना तोड़े कम क्वांटिटी में आपको ट्रेड करनी है। अब मान लो दोस्तों bank Nifty gap open हुई इसी किसी रेसिस्टेंस के आसपास हैवी गैप अप ओपन हो जाता है, एक नेगेटिव कैंडल बना देती है गैप अप ओपन होने के बाद, और फिर मार्केट उसको नीचे की साइड दूसरी कैंडल क्रॉस करते हैं, तीसरी कैंडल या फिर टाइम स्पेंड करके मार्केट नीचे की साइड क्रॉस होती है, सैंतीस हज़ार के नीचे वापस आती है या फिर छत्तीस नौ सौ के नीचे वापस आती है और प्राइस एक्शन बनाती है। कम क्वांटिटी में ट्रेड करना, चालीस पचास पॉइंट का एसएल डालिए, वन जीरो टू आपका टारगेट हो जाएगा। आप पुट साइड बैठ सकते हो, ज़्यादा टारगेट का प्लान मत करना। अगर गैप अप ओपन हो गया मार्केट डाउन साइड आती है तो ज़्यादा टारगेट प्लान मत करना, क्योंकि यहाँ पे भी एक सपोर्ट है, ये यहाँ पे टाइम स्पेंड किया और फिर यहाँ पे भी एक सपोर्ट एरिया बना हुआ है बैंक निफ़्टी के अंदर, ठीक है। तो जल्दी प्रॉफिट बुक करने की सोचना कल अगर गैप अप ओपन होकर डाउन साइड आती है तो। अब मान लो bank Nifty gap down open हो जाती है, छत्तीस हज़ार छः सौ, छत्तीस हज़ार पाँच सौ के लेवल के आसपास गैप डाउन ओपन हुई। अब ये सपोर्ट है दोस्तों, एक चीज़ याद रखना, सपोर्ट के आसपास जैसे ही मार्केट एक बुलिश कैंडल बनाए और दूसरी कैंडल इसको क्रॉस करे, प्राइस एक्शन बनाए, चालीस पचास पॉइंट का एसएल डाल के इंस्टीट्यूट आपका टारगेट हो जाएगा, आप कॉल साइड बैठ सकते हो। लेकिन कब, जब बुलिश कैंडल बन के दिन के हाई को क्रॉस करे, फिर आपको ये लेवल छत्तीस नौ सौ के सैंतीस हज़ार के लेवल देखने को मिल सकते हैं इंट्राडे में। लेकिन एक बात याद रखना, ये दोस्तों एक सपोर्ट है, गैप डाउन मार्केट अगर ओपन होती है और नेगेटिव कैंडल बनाती है, नेगेटिव बना, कैंडल बनाने के बाद दो चांस हो सकते हैं, एक तो इसको नीचे तुरंत क्रॉस करके प्राइस एक्शन बनाए तो आपको पुट साइड जाना है, या फिर इसके ओपन होके और इस सपोर्ट के आसपास टाइम स्पेंड करती है, कम से कम एक घंटा डेढ़ घंटा टाइम स्पेंड किया, साइडवेज हुई, प्रीमियम भी आपको कम मिलेंगे क्योंकि जितना टाइम स्पेंड होता जाएगा प्रीमियम सस्ते होते जाएंगे टाइम डीके की वजह से। टाइम स्पेंड करने के बाद अगर ब्रेक डाउन देती है तो आपको फिर रिटेस्ट होने का वेट नहीं करना है, फिर आप पुट साइड बैठ सकते हो। चालीस पचास पॉइंट का एसएल डालिए और सत्तर अस्सी पॉइंट का सौ पॉइंट का आपको टारगेट मिल जाएगा। यहाँ तक हमारे बैंक निफ़्टी छत्तीस तीन सौ, छत्तीस दो सौ पचास तक बैंक निफ़्टी आ सकती है इंट्राडे में। लेकिन इस सपोर्ट को दोस्तों टूटने देना है, टूटने के बाद प्राइस सेक्शन बनने देनी है या फिर टाइम स्पेंड करने के बाद ब्रेकडाउन देती है तो आप आ सकते हो। चलिए दोस्तों बैंक निफ़्टी, निफ़्टी के टारगेट देख लेते हैं। निफ़्टी में कल कौन सा मोमेंटम पॉसिबल है। उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, आज टेलीग्राम पे भी मैंने आपको क्लियर कट बता दिया था। देखिए दोस्तों आज मार्केट तकरीबन फ्लैट ओपन हो सकती है, हल्की सी ग्रीन होकर वापस डाउन साइड आकर, लेकिन मामूली सी डाउन साइड आ सकती है, लेकिन अभी ज़्यादा नेगेटिव नहीं होना। इस बात को भी दोस्तों आपको नोटिस करना चाहिए। मैंने आपको मार्केट खुलने से पहले यानी कि आठ बज के सत्तावन मिनट पर अपना ये व्यू दिया था, क्योंकि नीचे मार्केट किसी भी सपोर्ट से शार्प रिकवरी कर सकते हैं जैसे कल की थी, इसलिए आपको थोड़ा सा संभल कर ट्रेड करना है, ठीक है। ये बात दोस्तों मैंने आपको क्लियर कट सुबह उठने से पहले, मतलब सुबह मार्केट खुलने से पहले बता दी थी। और ये मैं, मैंने, हमने फिर क्या किया, अच्छे खासे पॉइंट भी लिए, हमने ये ट्रेड लिया छत्तीस चार सौ का कॉल ऑप्शन, लेकिन छत्तीस पाँच सौ का था, ये बाई मिस्टेक चार सौ लिखा गया, लेकिन उसके बाद मैंने इसको ठीक किया, छत्तीस पाँच सौ कल कॉल मैंने बताया कि छत्तीस पाँच सौ भाई बाई मिस्टेक हो गया, लेकिन फिर हमने एंट्री अलाउड की छत्तीस पाँच सौ कॉल ऑप्शन पे नियर दो सौ बीस पे, और टारगेट देखिए दोस्तों आपको ऑलमोस्ट आपको डबल यानी कि सेकंड टारगेट भी मिला। ये देखिए एक सौ पचहत्तर पॉइंट आपको मिले, तीन सौ अस्सी का चार सौ का हाई लगाया भाई, आप जाके चेक कर सकते हो। छत्तीस पाँच सौ का कॉल ऑप्शन दो सौ के आसपास आगे चार सौ का हाई लगाया, यानी कि तकरीबन आपको एक सौ नब्बे पॉइंट के आसपास प्रॉफिट हुआ है बैंक निफ्टी की स्टडी में। पेपर ट्रेड के लिए दोस्तों मैं देता हूँ, इनको कॉल टिप्स ना माने, ठीक है। तो आप टेलीग्राम पे दोस्तों मुझे फॉलो कर सकते हो, मैं मार्केट का हालचाल, रनिंग मार्केट में पीसीआर डेटा, सुबह मार्केट का व्यू, बहुत सारी चीज़ें मैं आपको देता रहता हूँ। टेलीग्राम पे दोस्तों आप जाके सर्च कीजिए Market Yaatra Official के नाम से, बैसठ हज़ार अभी सब्सक्राइबर है। ये बोट सब्सक्राइबर आपको दूसरे चैनल के भी मिल जाएंगे, तो ओरिजिनल चैनल को ही फॉलो करें। इसकी पहचान ये है, Market Yaatra Official सर्च कीजिए, इस पे आपको सब कुछ हिंदी में मिलेगा। कोई पेड प्लान कोर मतलब जो पेड प्लान या फिर प्राइम ग्रुप ज्वाइन ऐसी पोस्ट नहीं मिलेंगी। एक्टिव मेंबर है देखिए अट्ठाईस हज़ार दो सौ या फिर आपको ना एक्टिव मेंबर मिलेंगे। ये देखिए उनतीस हज़ार, उनतीस हज़ार चार सौ तीस, पैंतीस हज़ार ऐसी आपको पोस्ट पर व्यू मिलेंगे, यानी कि मेंबर एक्टिव है। उसी चैनल को ज्वाइन किए, फ्रॉड से बचिए क्योंकि इसी लोगो इसी नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल आपको मिल जाएंगे, उनको ज्वाइन मत कीजिए। नहीं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं टेलीग्राम का लिंक डाल दूंगा, आप वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हो। चलिए दोस्तों निफ्टी में क्या लेवल हम देखने को मिला। निफ्टी में भी दोस्तों शार्प रिकवरी देखने को मिला। हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था, जैसे ही निफ्टी इसके ऊपर निकलती है प्राइस एक्शन बनाती है, हम कॉल साइड जाएंगे और बिल्कुल अच्छा खासा प्रॉफिट मिला होगा। अब क्या हो सकता है दोस्तों, देखिए निफ्टी ने जो क्लोजिंग दी है रेसिस्टेंस के आसपास दी है, इसी किसी एरिया के आसपास क्लोजिंग दी है सोलह छह सौ अस्सी के आसपास। मान लो निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, इस लेवल को ऊपर के साइड ब्रेक करती है, प्राइस एक्शन बनाती है, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, कॉल साइड आप जा सकते हो। वन इस टू आपका टारगेट हो जाएगा। पहला टारगेट आपको सोलह हज़ार सात सौ पचास मिलेगा, दूसरा टारगेट आपको सत्रह सोलह हज़ार आठ सौ चालीस, सोलह हज़ार आठ सौ अस्सी के लेवल आपको देखने को मिल सकते हैं। सोलह हज़ार सात सौ पचास के ऊपर जाने के बाद आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हो। एजुकेशन पर्पज के लिए दोस्तों मैं बता रहा हूँ, डिस्क्लेमर मैं दे देता हूँ, कोई सेबी रजिस्टर्ड एनालिस्ट नहीं हूँ, केवल एजुकेशन पर्पज के लिए बना ये आपको लेवल देता हूँ पेपर ट्रेड करने के लिए। इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर सलाह मशवरा कर ले, क्योंकि बिना सीखे आपको जोखिम हो सकता है शेयर मार्केट में, क्योंकि ये रिस्की होती है। अब मान लो दोस्तों निफ्टी में आपको पुट साइड कब जाना है, मान लो फ्लैट ओपन हुई, पुट साइड कब जाना है। देखिए ये एक तो ये है जहां पे निफ्टी ने टाइम स्पेंड किया है, और ये इंपॉर्टेंट लेवल दोस्तों ये आप देखिए यहाँ पे मार्केट में सपोर्ट भी और टाइम स्पेंड भी किया है। तो मार्क अगर निफ्टी फ्लैट ओपन हुई, जब तक इस लेवल को क्रॉस करके प्राइस एक्शन नहीं बना लेती, यानी कि सोलह पाँच सौ पचास के आसपास, सोलह पाँच सौ पचास को क्रॉस किया, प्राइस एक्शन बनाया, चालीस बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए, साठ सत्तर पॉइंट का प्रॉफिट आपको पुट साइड मिल सकता है। आप पुट साइड एंट्री बना सकते हो। अगर प्राइस एक्शन सोलह पाँच सौ पचास के नीचे बनना शुरू होता है तो आपको ये लेवल देखने को मिल सकते हैं सोलह चार सौ पचास के इंट्राडे में आपको ये लेवल देखने को मिल सकते हैं। और थोड़ा सा अभी गैप भी फील है, अगर इसको नीचे की साइड निफ्टी तोड़ती है तो आपको और भी यानी कि सोलह तीन सौ बीस के लेवल देखने को मिल सकते हैं। आप क्वांटिटी ऐड कर सकते हो इसके नीचे आने के बाद। अब मान लो दोस्तों निफ्टी गैप अप ओपन हो गई, सीधा इसी किसी रेंज में रेसिस्टेंस के आसपास अगर गैप अप ओपन होती है आपको वेट कर जाना है। नौ पचास के आसपास अगर दूसरी कैंडल पंद्रह मिनट की कैंडल इसको क्रॉस करती है, प्राइस एक्शन बनाती है दिन के हाई के ऊपर, फिर आपको कॉल साइड जाना है, 20-30 पॉइंट का एसएल डालिए और 70-80 पॉइंट का आपका टारगेट हो जाएगा कॉल साइड। लेकिन अगर गैप अप ओपन हो गया, देखिए रेसिस्टेंस के आसपास ओपन हो रही है और अगर नेगेटिव कैंडल बनती है, दिन का लो फिर से क्रॉस करती है, फिर टाइम स्पेंड करके दिन के लो को क्रॉस करती है, आप 20-30 पॉइंट का एसएल डाल के पुट साइड भी बैठ सकते हो। और कम लेवल के लिए ट्रेड करना दोस्तों, प्रॉफिट आपको पुट साइड जल्दी बुक करना पड़ेगा, क्योंकि सपोर्ट के ये सारे लेवल सपोर्ट का काम करेंगे निफ्टी में, ठीक है। अब मान लो निफ्टी अगर गैप डाउन ओपन हो गई, इसी किसी रेंज के आसपास अगर गैप डाउन ओपन होती है निफ्टी और दिन के लो को क्रॉस करती है 15 से 30 मिनट के बाद और प्राइस एक्शन बनाती है, 40-50 पॉइंट का एसएल डालिए, पुट साइड बैठ सकते हो आप, वन टू आपको टारगेट मिल जाएगा। ये लेवल या फिर ये लेवल आपको इंट्राडे में देखने को मिल सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखना, जो ये टाइम स्पेंड किया इसके नीचे ट्रेड होना बहुत ज़्यादा जरूरी है, तब तक आपको पुट साइड नहीं जाना है। अब मान लो गैप डाउन ओपन होती है और एक इसी रेसिस्टेंस के आसपास एक बुलिश कैंडल बनी, फिर टाइम स्पेंड किया और दिन के हाई को दोबारा से क्रॉस करके प्राइस एक्शन बनाती है, चालीस पचास पॉइंट, बीस तीस पॉइंट का एसएल डालिए और टारगेट थोड़ा सा बड़ा भी आपको मिल सकता है। पहला टारगेट ये, दूसरा टारगेट ये, नीचे के लेवल से आपको देखने को मिल सकता है निफ्टी के अंदर। तो ऐसे आप निफ्टी बैंकनिफ्टी को प्लान कर सकते हो। और अगर दोस्तों आपको ज़्यादा ही डीप नॉलेज चाहिए, एफ I D I की स्ट्रेटजी चाहिए, तो आप मुझे टेलीग्राम पे मैसेज कर सकते हो। आपको लिखना क्या पड़ेगा, आप टेलीग्राम पे जाइए, ऊपर सर्च बार में आपको लिखना है at the rate N sorry N I double T U M O R, ऐसा लिख के मुझे मैसेज कर सकते हो टेलीग्राम पे, सीधा मेरे पास मैसेज आएगा। और अगर आपको रिव्यू देखने हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे जाइए, आपको देखिए एक लेडीज़ का मैंने एक स्क्रीनशॉट डाला, देखिए इन्होंने बोला नमस्कार सर, फोर्थ बैच की स्टूडेंट है, फिफ्थ बैच में रिवीजन कर रही है, कोर्स करने के बाद इतने दिन के बाद आज रियल ट्रेड किया और देखिए कितना अच्छा प्रॉफिट बुक किया। सीखने के बाद जब आप प्रॉफिट करते हो ना खुद के दम पर, तो एक अलग ही मज़ा आता है। आप कोर्स के लिए ज्वाइन कर सकते हो, 5 अगस्त के आसपास बैच शुरू होने वाला है, सिक्स्थ बैच, आप उसमें एडमिशन ले सकते हो। और ये देखिए मैंने क्लास की लाइव चैटिंग भी डाली, इन्होंने ज़बरदस्त स्ट्रेटजी मैंने कल की क्लास में सिखाई थी, तो आप मुझे टेलीग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। और आज का वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा आप मुझे मैसेज करके ज़रूर बताएं, प्यारा सॉरी कमेंट करके ज़रूर बताएं, एक प्यारा सा कमेंट छोड़ के ज़रूर जाएं कैसी लगी आपको वीडियो। अगर पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड के साथ। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे जो लाल में सब्सक्राइब नहीं हो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबाना ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँचता रहे। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। दोस्तों मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।